अहरोरा नगर पालिका के जेई ने आत्महत्या करने का प्रयास किया। नगर पालिका अध्यक्ष गुलाब मौर्य के प्रताड़ना से क्षुब्ध होकर आपा खोकर आत्महत्या करने का प्रयास किया।
अहरोरा नगर पालिका परिषद के जेई सुशील मोहन निगम द्वारा सुबह आत्महत्या करने का प्रयास किया गया। मौके पर पहुँची पुलिस ने अवसाद से ग्रसित जेई को अस्पताल में भर्ती कराया है, जहाँ इलाज चल रहा है। जेई ने नगर पालिका अध्यक्ष गुलाब मौर्य पर बार बार प्रताड़ित किए जाने का आरोप लगाया है। आत्महत्या के पूर्व सोशल मीडिया पर जेई द्वारा लिखा गया, सभी ग्रुप मेंबर्स को अश्रुपूरित नयनों व अत्यंत दुखी मन से अवगत कराना है कि मैं सुशील मोहन निगम, अवर अभियंता नगर पालिका परिषद अहरोरा गुलाब मौर्य अध्यक्ष नगर पालिका परिषद अहरोरा से अपने घर जाने हेतु 26 दिसंबर का आकस्मिक अवकाश कई दिन से मांग रहा हूँ, लेकिन नहीं दिया। और विनय कुमार तिवारी जी अधिशासी अधिकारी नगर पालिका परिषद अहरोरा पर टाल दिया। जब मैंने उनसे अवकाश मांगा तो उन्होंने भी नहीं दिया। उसी संदर्भ में अध्यक्ष जी के पास कल दिनांक 23 दिसंबर लगभग सायंकाल 6 बजे दुर्गा जी सामुदायिक भवन पर अपने घर जाने हेतु दिनांक 26 दिसंबर का आकस्मिक अवकाश की अनुमति लेने गया था, लेकिन अध्यक्ष जी के द्वारा मुझे बहुत ही अपमानित किया और मुझे धक्के देकर जमीन पर गिरा दिया गया। मैं तुरंत ही वहां से बिना कुछ कहे सुने अपमान का घूंट पीकर अपने आवास पर आ गया, लेकिन वो घटना बार बार मेरे दिलो दिमाग व आंखों में घूमने के कारण मुझे उठते बैठते चैन नहीं पड़ रहा था। तो फिर कुछ समय बाद समय साढ़े नौ बजे में नगर पालिका के अधिशासी अधिकारी विनय कुमार तिवारी जी के आवास पर उनसे मिलने गया, लेकिन उन्होंने भी मुझसे कोई बात नहीं की। पूरे रात मैंने दिलो दिमाग व आंखों में इस घटना के घूमते रहने के कारण मुझे रात भर ढंग से नींद भी नहीं आई। यहाँ यह भी अवगत कराना है कि मेरी तैनाती अपने घर से काफ़ी दूर होने के कारण मेरे अधिकांश सार्वजनिक अवकाश यही तैनाती स्थल पर ही व्यतीत हो जाते हैं, लेकिन मेरे दूर रहने वाले व भारी होने के कारण ज्वाइनिंग के बाद से अध्यक्ष जी के द्वारा मुझे आए दिन किसी न किसी बहाने मेरे कामों में कमियां निकाल निकाल कर मानसिक प्रताड़ित किया जाता रहता है और मुझे अपने घर जाने हेतु अवकाश नहीं दिया जाता है। वह अवकाश का प्रार्थना पत्र देने के बाद भी मेरी अनुपस्थिति लगा दी जाती है वह मेरी निगरानी भी की जाती है। इससे मैं यहाँ अपने आप को काफी असुरक्षित व असहज महसूस करता हूँ। अध्यक्ष जी के मन मुताबिक कार्य न करने के कारण कभी मेरा वेतन रोक दिया जाता है, कभी मेरा वेतन अदेय कर दिया जाता है, कभी मेरा बोनस रोक दिया जाता है। प्रार्थना पत्र देने के बाद भी मेरी अनुपस्थिति लगा दी जाती है, तो कभी मेरा सर्विस रिकॉर्ड खराब करने की कोशिश की जाती है और मेरा अवकाश का प्रार्थना पत्र रिसीव करने के लिए कार्यालय के स्टाफ को मना कर दिया जाता है।
इस प्रकार से मुझे यहाँ बंधक बना लिया गया है, जिससे मुझे यहाँ बहुत ही घुटन हो रही है। कुल मिलाकर अहंकारी और तानाशाही रवैये से दबाव में लेकर अपने मन मुताबिक काम कराने का हर प्रकार का हथकंडा अपनाया जाता है। मेरे साथ घटित इस प्रकार की घटनाओं से मेरा मनोबल और सहन शक्ति लगभग समाप्त हो गई है एवं मैं बहुत ही अवसाद में जी रहा हूँ। इससे नौकरी करने के साथ साथ ही मेरे जीने की तमन्ना भी अब समाप्त हो गई है। इसलिए उपरोक्त सभी घटनाओं से क्षुब्ध होकर आज मैं अपनी जीवन लीला समाप्त कर रहा हूँ, जिसके पूर्ण रूप से समस्त ज़िम्मेदारी नगर पालिका के अध्यक्ष गुलाब मौर्य की होगी। अंत में सभी ग्रुप मेंबर्स अहरोरा वासियों व मिर्जापुर वासियों से विनम्र अपील है कि मेरे जीते जी तो किसी ने मेरा कोई सहयोग नहीं किया, कम से कम मेरे बाद मेरे घर परिवार का ख्याल रखना।
फिर हम उनसे कहे सी एम साहब से, वो बोले कि मैं अपनी कलम से आपको छुट्टी नहीं दूँगा।
जी। हाँ। अच्छा।
उसके बाद बोले अगर ई ओ साहब आपको छुट्टी दे दें तो आप ले लीजिए, मुझे कोई आपत्ति नहीं है।
हम्म
फिर मैंने ई ओ साहब से कहा, ई ओ साहब बोले कि ऐसा मैं छुट्टी आपको नहीं दूँगा, आपका एप्लीकेशन मैं अपने पास रख लूँगा। तो उन्होंने मुझसे एप्लीकेशन लेके रख लिया, लेकिन उन्होंने उस पर कोई लिखा नहीं।
हम्म। अच्छी बात है।
मैंने उनसे कहा, मैं साहब ये बताइए आपके रखने से क्या फ़ायदा होगा, तो मुझे क्या, मुझे पास, मेरे पास क्या प्रूफ रहेगा कि मैं छुट्टी पर जा रहा हूँ और आपने मेरा एप्लीकेशन आपने ले लिया है।
हम्म।
जेई के आरोप पर नगर पालिका अध्यक्ष से बार बार संपर्क करने का प्रयास किया गया, पर उनके द्वारा एक बार भी अपना मोबाइल रिसीव नहीं किया गया। इस बारे में अधिशासी अधिकारी विनय तिवारी ने कैमरे के सामने कुछ भी नहीं कहा, पर कैमरे के पीछे कहा कि जेई का आरोप झूठा है, उसे कई बार छुट्टी दी गई है। शासन स्तर से कई योजनाओं में काफी कार्य ऐसे हैं कि बार बार छुट्टी कैसे दी जा सकती है। वह आगरा जिले के रहने वाले हैं, घर से दूर होने के कारण वह यहाँ नौकरी नहीं करना चाहते। जेई के आत्महत्या करने के बाबत शासन को लिखा जा रहा है। INBCN news के लिए मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट।
दहेज प्रथा को खत्म करने के लिए जहां एक तरफ सरकार कड़े से कड़े कानून बना रही है, लेकिन फिर भी यह दहेज रूपी दानव लोगों के जहन में जगह बनाए हुए है। ऐसा ही मामला दिल्ली के सीलमपुर थाने में आया, जिसमें शादी के तुरंत बाद से ही पति अपनी पत्नी को प्रताड़ित करने लगा। मामला उस समय बढ़ गया जब शराब के नशे में उसके पति गुलजार ने उसके साथ मारपीट की तथा तीन बार तलाक तलाक बोला, जो कानूनी जुर्म है। पीड़ित पत्नी गुलजार का कहना है कि मेरे ससुराल वाले हमेशा से ही मुझे मारते पीटते हैं, लेकिन आज जब मार मार कर मेरा सर फाड़ दिया तो मुझे मजबूरन कानून का सहारा लेना पड़ा। अब देखते हैं कि इस नवविवाहिता को न्याय मिलता है या फिर हमेशा की तरह एक बार फिर एक नवविवाहिता की जिंदगी दहेज की बलि चढ़ जाएगी। INBCN NEWS के लिए दिल्ली से ब्रिजेश कुमार की रिपोर्ट। मथुरा उत्तर भारत के विशालतम दक्षिण शैली के सबसे बड़े मंदिर वृंदावन के रंगनाथ मंदिर में शुक्रवार को बैकुंठ एकादशी के अवसर पर बैकुंठ द्वार खोला गया। यहाँ ब्रह्म मुहूर्त में भगवान रंगनाथ माता गोदा के साथ निज मंदिर से पालकी में विराजमान होकर बैकुंठ द्वार पहुंचे, जहां स्वामी गोवर्धन रंगाचार्य जी के निर्देशन में मंदिर के सेवायत पुजारियों द्वारा पाठ किया गया।
करीब आधा घंटे तक हुए पाठ और अर्चना के बाद भगवान रंगनाथ और षटकोप स्वामी की सवारी मंदिर प्रांगण में भ्रमण करने के बाद पौंडानाथ मंदिर, जिसे कहा जाता है कि वह वैकुंठ लोक में है, विराजमान किया जाता है, जहां भक्त वैकुंठ द्वार से निकलकर अपने आराध्य के दर्शन करते हैं। मंदिर के स्वामी रघुनाथ जी ने बताया कि 21 दिवसीय वैकुंठ उत्सव में 11 वैकुंठ एकादशी पर्व व वैकुंठ द्वार खोला जाता है। यह एकादशी वर्ष की सर्वश्रेष्ठ एकादशियों में से एक मानी जाती है। मान्यता है कि वैकुंठ एकादशी पर जो भी भक्त वैकुंठ द्वार से निकलता है उसे वैकुंठ धाम की प्राप्ति होती है। मंदिर के मुख्य कार्यकारी अधिकारी अनघा श्रीनिवासन ने बताया कि अलवार आचार्य वैकुंठ उत्सव के दौरान अपनी रचित गाथाएं भगवान को सुनाते हैं। वैकुंठ एकादशी के दिन दक्षिण के सभी वैष्णव मंदिरों में वैकुंठ द्वार ब्रह्म मुहूर्त में खुलता है। इसी परंपरा का निर्वहन वृंदावन स्थित रंगनाथ मंदिर में किया जाता है।
बैकुंठ दरवाजे के बाहर विराजते हैं और भगवान वहाँ गेट के गेट के अंदर खड़े होकर भक्तों को तथा वालों को दर्शन देते हैं। अब ये दस दिन तक वैकुंठोत्सव चलेगा। सुबह शाम कभी राम रूप में, कभी कृष्ण रूप में। शाम को जो है सवारी नित्य यही इसी वैकुंठ मंडप में निकलेगी भगवान की। और इसके बाद जो है फिर भगवान का विवाह उत्सव आगे मकर संक्रांति तक होगा। अभी इसी के बाद जो है सतकोप स्वामी जी का फिर परमपद उत्सव इसी में दिखाया जाता है, भगवान का पाठ होता है। अब अभी भगवान यहाँ भक्तों को दर्शन देंगे, इसके बाद फिर यहाँ अंदर विराज जाएंगे। फिर इसके बाद भगवान के अभिषेक की तैयारी होगी जो कि करीब साढ़े बारह एक बजे तक चलेगा। फिर भगवान का भोग प्रसाद लगेगा, प्रसाद भक्तों को वितरित किया जाएगा।
वैकुंठ उत्सव के दौरान पुरुषोत्तम स्वामी, शाश्वत स्वामी, यदुराज स्वामी, रम्या रंगाचार्य, मालदा गोवर्धन, श्रीनिवासन राजू स्वामी, रंगा स्वामी, तिरुपति आनंद राव, राकेश दुबे, विजय अग्रवाल, जुगल किशोर, चक्रपाणी मिश्रा, आनंद शर्मा, शशांक शर्मा, कन्हैया पंकज शर्मा, जेपी गौड़, शुभम अमित आदि प्रमुख रूप से उपस्थित रहे। INBCN NEWS के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट।